कोई भी गलत संस्कार, कोई भी गलत विचार, कोई भी गलत सोच, इस तरह की कोई भी चीज़ जो आपको लाइफ में पीछे धकेलती है, उसे जिस वक्त वो शुरू होती है उसी वक्त ख़त्म करना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। उसे बड़ा होने ही नहीं देना है। सांप का बच्चा तो जब छोटा सा हो तभी उसका गला घोट दिया जाए तो बेहतर है, उसके पूरा सांप बनने की इंतज़ार भी क्यों की जाए, क्योंकि उस वक्त तो उसे मारना भी मुश्किल हो जाता है। इसी तरह से अगर कोई गलत थॉट आपके अंदर है और आप उस चीज़ के साथ जिए जा रहे हैं, वो आपकी लाइफ को पीछे खींचता जा रहा है, लेकिन फिर भी आप उस चीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। आज तो कम से कम आपको मालूम है, आपको पता है कि ये चीज़ मैं अपनी लाइफ में गलत कर रहा हूँ, इसकी वजह से मुझे नुकसान हो रहा है। अगर ये चीज़ कंटिन्यू चलती रही और ये नेक्स्ट बर्थ तक पहुँच गई तो फिर वो दिन आएगा जब आपकी लाइफ में उस संस्कार की वजह से कुछ गलत हो रहा होगा, उस विचार की वजह से कुछ गलत हो रहा होगा और आपको वजह भी नहीं पता चलेगी। आप बोलोगे कि ये हो क्यों रहा है, क्यों? क्योंकि उस वक्त जो आज का आपका संस्कार है, विचार है, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में या शायद उससे भी नीचे आपके अचेतन मन तक पहुंच चुका होगा। समझ लीजिए कि आज तो दुश्मन आंखों के सामने है, इसलिए कम से कम लड़ तो सकते हैं। अगर ये चीज़ नेक्स्ट बर्थ में चली गई तो दुश्मन है लेकिन वो आंखों के सामने भी नहीं है, तब तो उससे लड़ना भी मुश्किल हो जाएगा। तब हमारे पास सिर्फ एक ही हथियार बचेगा, एक ही हथियार बचेगा, सही समझ, सही नॉलेज कि ठीक है, जो हुआ जैसे हुआ, पास्ट में हुआ, वहीं का वहीं छोड़ो, आज वो परिस्थिति, वो वक्त, वो समस्या कुछ भी नहीं है, तो उस संस्कार, उस विचार का दोहराव क्यों? सिर्फ सही समझ, और इसके अलावा कोई ज़रिया नहीं होगा। आज मैं आप सभी के साथ ब्रुक नाम की एक लड़की की स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। ये स्टोरी अपने आप में अ, अनोखी भी है, लेकिन समझ का दायरा आपका बड़ा कर देगी और आपको चीज़ें समझने का जो नज़रिया है वो चेंज हो जाएगा। और इस केस में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, जैसे मैंने पिछले केस में भी आपको बताया था कि किस तरीके से जब मैं शायद जेतनी का केस था, जोई का, तो उसमें किस तरीके से एक महिला ने आकर जोई का मैसेज उनकी गर्लफ्रेंड को दिया। वो तो चलो फिर भी कुछ पास्ट लाइफ रिग्रेशन था। यहाँ पर केस उल्टा है। यहाँ पर एक लड़की जो बचपन से, मतलब जब से उसे थोड़ी सी समझ आई है, जब से वो तेरह चौदह साल की हुई, शादी क्या चीज़ होती है, उसे इस चीज़ की समझ आनी शुरू हुई, तब से, यानी बिल्कुल छोटी उम्र से ही कह लीजिए, शादी के प्रति उसके मन में बहुत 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 गहरा आकर्षण था, नॉर्मल से कहीं ज़्यादा। हर टीनेजर बच्चे के मन में शादी को लेके कुछ विचार हो सकते हैं, भावनाएं हो सकती हैं, सामान्य है, लेकिन वो सामान्य नहीं था, वो बहुत ज़्यादा था। और कमाल की बात देखिए कि जितना ज़्यादा शादी के प्रति उसके मन में दीवानगी थी कि मुझे शादी करनी है, नहीं शादी नहीं होगी तो मैं मर जाऊंगी, अरे शादी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, शादी नहीं तो जीवन ख़त्म, इस तरह के जो उसके विचार थे। और कमाल की बात ये थी कि वो चालीस साल की हो चुकी थी और अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। जिस चीज़ के पीछे वो दीवानगी से है, वही चीज़ उससे दूर होती जा रही है। अब वो कहते हैं कि जब से, जब भी उनको शादी के लिए कोई बात चलती थी, कहीं कोई जीवन में कोई पुरुष उनके आता था, तो वो उससे इतनी ज़्यादा जुड़ जाती थी, इतना ज़्यादा शादी के प्रति उतावलापन दिखाती थी, तो जो भी पुरुष उनके जीवन में आता था वो उनका ये रूप देख के डर जाता था कि इतनी ज़्यादा दीवानगी है, इतना ज़्यादा पागलपन है, इतना ज़्यादा क्रेज़ है शादी को लेकर, वो पीछे हट जाते थे। अब हम ब्रुक की बात करेंगे। ब्रुक भी 2011 में डॉक्टर वीस का एक सेशन हुआ था, वही ग्रुप सेशन वो लेते हैं, और अब तो शायद उन्होंने ग्रुप सेशन लेने भी बंद कर दिए हैं। उस वक्त वो ग्रुप सेशन लिया करते थे, तो ब्रुक ने उनके वो सेशन अटेंड किए थे। तो जैसे कि मैंने बताया कि बिल्कुल अनियंत्रित सी इच्छा थी ब्रुक के मन में शादी को लेकर। और एक और बहुत अजीब बात थी, ब्रुक की एक दोस्त हुआ करती थी, बड़ी उसकी करीबी दोस्त हुआ करती थी, वो अक्सर ना उसको एक बात बोलती थी, कहती थी तू ना जल्दी से शादी कर ले, अगर तेरी शादी नहीं हुई ना तो तू ऐसे डिप्रेशन में आ जाएगी, कहीं फुटपाथ पर अकेले पड़े पड़े मर जाएगी। ये शब्द होते थे उसकी फ्रेंड के। अब आपको कुदरत का एक खेल है, इसे समझना होगा कि देखिए कुदरत कई बार ना कु, कुछ कुछ लफ्ज़ ऐसे होते हैं, अगर आपके ऊपर वो वो कुछ मैसेज की तरह होते हैं। तो अब ब्रुक को जो उनकी फ्रेंड अक्सर ये बात बोल दिया करती थी कि अरे जल्दी शादी कर ले, तू डिप्रेशन में आ जाएगी, कहीं पड़ी पड़ी मरी पड़ी मिलेगी, इतना डिप्रेशन में आ जाएगी, वो उसको कहा करती थी, अक्सर अक्सर कहा करती थी। उस वक्त तो ब्रुक को कभी कुछ नहीं लगा, भैया उसे लगा कि ठीक है, फ्रेंड है, चाहती है कि मैं शादी कर लूँ, उसको भी पता है कि मेरे अंदर शादी की बड़ी गहरी इच्छा है। लेकिन जब वो सेशन में आई ना डॉक्टर वीच के 2011 में, तब उसको ये चीज़ समझ में आई कि ऐसा हो क्यों रहा है।
इस सेशन में ब्रुक ने अपने आप को, समय तो वो नहीं देख सकी क्योंकि काफ़ी पुराना शायद उसका कोई जन्म था, समय नहीं देखा उसने। उसने इतना ज़रूर समझा कि वर्तमान में शायद वो स्थान अफ़गानिस्तान या पाकिस्तान जैसी कोई मुस्लिम कंट्री है, सिर्फ उसको इतना समझ में आया। अब उसने जो देखा, वो कहती है कि मैं जैसे नीले रंग का कंबल है कोई, उसमें मैं लिपटी हुई हूँ। और उसने अपने पैरों की तरफ देखा तो उसके पैर बिल्कुल जैसे कोई मूवमेंट नहीं थी, कोई हरकत नहीं थी पैरों में। फिर उसने अपने थोड़ा ऊपर की तरफ देखा तो उसने महसूस किया कि उसके कमर से नीचे के भाग में कोई मूवमेंट ही नहीं थी, कोई हरकत नहीं थी, शायद उसे कमर से नीचे के भाग में लकवा हो चुका था। और इसी बुरी हालत में वो सड़क के किनारे पड़ी थी और भीख मांगकर अपना गुजारा कर रही थी। लोग उस पर दया करते थे, कोई भी कुछ खाने को दे देते थे, लेकिन एक तरह से वो जैसे समाज से बहिष्कृत लोग होते हैं ना, निकाले हुए लोग, कुछ कुछ ऐसे ही थी, अकेली ही थी, बिल्कुल अकेली थी और भीख मांगकर उसका गुजारा चलता था। बेबसी की सी उसकी हालत थी क्योंकि लकवे की मारी औरत थी। तो वो कहती है कि इसी तरह से एक दिन बहुत सर्दी थी और इसी सर्दी की वजह से उसकी मौत हो गई सड़क के किनारे ही। और उसकी मौत के बाद हालत ये थी कि उसकी लाश को ठिकाने लगाने वाला भी कोई नहीं था। वो बताती हैं कि जब बॉडी को उसने छोड़ा, अपने आप को अशरीरी अवस्था में पाया, तो उसने अपने आप को एक बेइंतहा खूबसूरत, जो लफ्ज़ों में न बयां हो, ऐसा खूबसूरत बगीचे में पाया और वहाँ एक दिव्य आत्मा को भी पाया। लेकिन वो बड़ी दुखी है, वो बड़ी क्रोधित है, वो बहुत गुस्से में है और वो जैसे चीख रही है, चिल्ला रही है, क्या किया मेरे साथ, सरासर अन्याय किया, ऐसी ज़िंदगी कोई किसी को देता है, ऐसी ज़िंदगी तो कोई दुश्मन को भी नहीं देता है। उस दिव्य आत्मा ने उसके जैसे कंधे पर हाथ रखा, उसने अपने आप को बहुत, बस उसका हाथ रखते ही उसे ऐसा लगा कि बस अपार शांति मिल गई। और फिर उसे सिर्फ इतना याद है कि उसने कहा कि जो कुछ था वो तुम्हारे सीखने के लिए ज़रूरी था, ये सबक बहुत ज़रूरी थे, लेकिन अब ऐसी नौबत नहीं आएगी, मुझ पर यकीन करो, अब तुम सुरक्षित हो। उस दिव्य आत्मा ने और भी बहुत से मैसेज दिए ब्रुक को, लेकिन उन सबको हम साइड में रखते हैं क्योंकि जो ब्रुक की मेन समस्या थी, जो उसके पास से जुड़ी थी, वो बताती हैं कि जब मैं सम्मोहन से बाहर आई तो कम से कम मुझे रीज़न समझ में आया कि क्यों वो बेकरारी थी, बेचैनी थी कि हाँ मैं शादी कर लूँ, मैं जल्दी से शादी कर लूँ। क्यों उसकी सहेली के मुंह से अक्सर निकल जाता था कि किसी दिन तू अकेली पड़ी पड़ी मर जाएगी। ये लफ्ज़ उसकी सहेली के मुंह से जो निकला करते थे, क्यों निकला करते थे? फिर जैसा कि समझाया गया, डॉक्टर विश के द्वारा निर्देश दिए गए कि जो है वो उसे वहीं छोड़िए, आगे बढ़िए। वक्त गया, परिस्थितियाँ गई, अब वो स्थिति नहीं है। उसके बाद इस स्थिति को समझने के बाद जब क्लियर हुआ ब्रुक के मन में, ये चीज़ उसको समझ में आई कि आज वो परिस्थिति नहीं है, आज वो ऐसी बेसहारा नहीं है, आज वो सड़क किनारे पड़ी हुई एक मजबूर औरत नहीं है। और इस समझ के आते ही उसके अंदर जो वो फीलिंग्स थी शादी को लेकर, अकेलेपन का जो डर था, वो ख़त्म हो गया। उसके बाद उसने, अब आज की तारीख में ब्रुक विवाहित भी है, उसके बच्चे भी हैं, उसका एक भरा पूरा परिवार है। और वो जो शादी के प्रति दीवानगी थी ब्रुक के मन में, वो भी अब ख़त्म हो चुकी है। और आज की तारीख में ब्रुक एक सामान्य महिला की तरह अपने परिवार के साथ जीवन गुजार रही है। अकेलेपन का वो डर अब उसके अंदर बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर मैं कम शब्दों में अब यही कहूँगी, क्योंकि इस बात को अब तक तो हम इतने सारे जो केस हमने स्टडी करे हैं उसके बाद हम समझ ही चुके हैं कि अब हमने पास्ट में तो जो किया सो किया, लेकिन अब अब ये जो जीवन आया है, अब जो हमें समझ आया है, अब हम किसी भी घटना, किसी भी परिस्थिति के साथ कोई भी नेगेटिव थिंकिंग, कोई भी नेगेटिव उसके विषय में एक निचोड़ निकाल के समेट के अपने मन में बिठा लेना, ये काम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इस प्रकृति में सब कुछ होता है। ये नहीं है कि हर इंसान गलत, अगर आपकी मुलाकात गलत से हो गई है तो आप ये सोच लें कि जीवन में हर इंसान जो भी आता है सब गलत ही होते, नहीं, गलत भी सही भी हर तरह के इंसान इस दुनिया में मौजूद है। हमें अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव रखना है ताकि अब जो कुछ भी हम अपने संस्कार बनाकर जाएं नेक्स्ट बर्थ में वो बहुत पॉजिटिव हों, और फिर जीवन में जो कुछ भी सामने आए उसे हम अपनी स्वतंत्र कर्म के द्वारा, अपने पॉजिटिव संस्कारों के द्वारा बेहतर तरीके से परफॉर्म करें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ अपने first channel path of peace का लिंक शेयर किया है। इन दोनों चैनल्स पर ही मृत्यु के बाद की दुनिया के संबंध में जो भी अलग-अलग तरीके से, चाहे वो लोगों के एक्सपीरियंस रहे हों, चाहे वो जो नर्सेज हैं जो हॉस्पिटल्स में काम करती हैं उनके अनुभव रहे हों, या अपने प्रियजन को मृत्युशैया पर जिन परिवारजनों ने देखा है उनके अनुभव रहे हों, किसी को स्वप्न के माध्यम से पूर्व बर्थ का एक्सपीरियंस हुआ है, किसी को ध्यान के माध्यम से हुआ है, किसी को पास्ट लाइफ में हुआ है, बहुत सारे अलग-अलग तरीक़ों से जो मृत्यु के बाद की दुनिया के संबंध में जानकारियाँ निकल कर आई हैं उनके आधार पर वीडियोस बनाई जाती हैं।
और यही कारण है कई बार मैं कुछ ऐसी बातें भी कहती हूँ जो जो समाज में जो बातें कही जाती हैं, समाज में मृत्यु के बाद की दुनिया के संबंध में जो लोगों की विचारधारा है उससे अलग होती हैं। उससे अलग होने की वजह ही यही है कि जो कुछ सच्ची घटनाओं से निचोड़ निकल के आए हैं, मैं उसके आधार पर बात करती हूँ। ऐसा कहा जाता है या ऐसा होता है, इस आधार पर बात नहीं करती हूँ। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। कोई भी गलत संस्कार, कोई भी गलत विचार।